एक व्यूअर का क्वेश्चन है कि एज अपोज्ड टू क्या है, तो आइए फ्रेंड्स उनकी कंफ्यूजन को खत्म करते हैं। एज अपोज्ड टू का मतलब होता है के बजाय, यानी इस टॉपिक का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें कहना हो किसी एक काम के बजाय दूसरा काम करना। जैसे अगर आपको कहना हो एम आई के बजाय मैं आईफोन खरीदूंगा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I will buy an iPhone as opposed to M I, यानी एम आई के बजाय मैं आईफोन खरीदूंगा। यहाँ मैंने बताया किसी एक काम के बजाय मैं दूसरा काम करूंगा। इंग्लिश के बजाय मैं आपको फ्रेंच सिखाऊंगा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I teach you French as opposed to English, यानी इंग्लिश के बजाय मैं आपको फ्रेंच सिखाऊंगा। अगर आपको कहना हो कनाडा जाने के बजाय मैं थाईलैंड जाऊंगा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I will go to Thailand as opposed to Canada, यानी कनाडा जाने के बजाय मैं थाईलैंड जाऊंगा। अगर आपको कहना हो यह काम करने के बजाय मैं वह काम करूंगा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I will do that work as opposed to this work, यानी यह काम करने के बजाय मैं वह काम करूंगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको यह टॉपिक शानदार तरीके से समझ में आया कि एज अपोज्ड टू क्या है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास भी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करें, मैं जल्द आपके क्वेश्चन पर video बनाऊंगा। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छा लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।